Serum uric acid का स्टैंडर्ड और test procedure दोनों का procedure हम बात करने वाले हैं इस वीडियो में। तो यह हमारे पास uric acid का किट रखा हुआ है जो कि erba कंपनी का किट है, ठीक है ये। और यह हमारे पास सेमी बायोकेमिस्ट्री एनालाइजर मशीन है, ठीक है, जो कि हम इसमें आपको लगा के बता। नमस्कार दोस्तों, YouTube channel lab technician Prakash में आपका स्वागत है। दोस्तों आज हम serum uric acid का स्टैंडर्ड और procedure का प्रैक्टिकली वीडियो आज हम बनाने वाले हैं। तो यह हमारे पास किट है erba कंपनी का, ठीक है, uric acid का। और ये हमारे पास बायोकेमिस्ट्री एनालाइजर मशीन है, ठीक है, erba कंपनी का ये भी है। इसमें हम आपको प्रोसेस बताएंगे, स्टैंडर्ड और टेस्ट दोनों का प्रोसेस आज हम पूरा वीडियो में बात करने वाले हैं। तो वीडियो को आप लास्ट तक देखिए तभी आपको समझ में आने वाला है। तो चलो स्टार्ट करते हैं कि कैसे लगाते हैं। किट के अंदर क्या क्या होता है, तो ये uric acid का किट ओपन करते हैं कुछ इस टाइप से, ठीक है। और फिर ये इसमें एक लिटरेचर डला हुआ होता है, तो हम थोड़ा आपको लिटरेचर के बारे में बता देते हैं लिटरेचर में क्या रहता है, ठीक है। ये हमारे पास लिटरेचर है, ठीक है। यहाँ से हम देखते हैं इसमें इंट्रोडक्शन भी रहता है, क्लिनिकल सिग्निफिकेंस भी रहता है, मेथड भी रहता है, ठीक है, प्रिंसिपल, procedure. आप इससे भी मतलब प्रोग्राम करना भी आप सीख सकते हैं, ठीक है। इसमें पूरा प्रोग्राम दिया हुआ है, पैरामीटर सेट रहता है इसमें, तो आप मशीन में भी देख के पैरामीटर, हम पैरामीटर कैसे सेट करते हैं वो हम आपको नेक्स्ट वीडियो में समझाएंगे, ठीक है। इस वीडियो में हम सिर्फ आपको स्टैंडर्ड और टेस्ट का procedure बताएंगे। देख सकते हैं यहाँ पे procedure भी डला हुआ होता है, ठीक है, तो आप ऐसे देख के भी लगा सकते हैं, ठीक है, procedure भी होता है। तो थोड़ा हम इसका नॉर्मल रेंज के बारे में बात करें कि uric acid का जो नॉर्मल रेंज होता है वो कितना होता है। तो सीरम जो अडल्ट मेल में होता है वो 3.5 से 7.2 mg पर DL, ठीक है। और जो अडल्ट फीमेल में होता है वो 2.6 से 6.0 mg पर DL होता है। और अगर यूरिन की बात करें तो आप यूरिन का भी uric acid अगर करना है तो वो भी आप लगा सकते हैं। 24 घंटा यूरिन का जो सैंपल होता है उसको कलेक्ट करके, तो उसका भी प्रोसेस मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। तो ये आप ये देख लीजिए लिटरेचर। अब देखते हैं इसमें रीजेंट कैसे कैसे रहता है, ठीक है। तो ये कुछ इस टाइप से एक ऐसे बड़ा सा रीजेंट रहता है, इसको आराम से निकालना है। ये कुछ इस टाइप से रीजेंट रहता है, ठीक है। ये और ये एक पाउडर फॉर्म में रहता है, ये पाउडर फॉर्म में रहता है। ये इसमें डाइल्यूशन बनाना पड़ता है, तो डाइल्यूशन हम आपको एक और वीडियो बनाएंगे तो उसमें हम आपको बताएंगे जो इसका ये पाउडर फॉर्म और ये जो रिजेंट रहता है तो उसको कैसे डाइल्यूशन बनाते हैं। तो हमने ये कि डाइल्यूशन बना के रखा था पहले से, हमने ये डाइल्यूशन बना लिया था, ठीक है। तो हम डाइल्यूशन वाला यूज़ करेंगे, ना कि हम ये वाला टेस्ट के लिए हम ये वाला यूज़ करेंगे, ठीक है। ये हमने जो डाइल्यूशन बनाया था, ये डाइल्यूशन बनाना, इसको एक साइड ऐसे रख देना और इसके एक ये स्टैंडर्ड बॉयल होता है, ठीक है, जो कि 5 ml का स्टैंडर्ड का बॉयल होता है।
दोस्तों हमने ये फिर रीजेंट को बाहर निकाल लिया और स्टैंडर्ड भी निकाल लिया, और ये हमारे पास सीरम सैंपल, ठीक है, और ये दो टेस्ट ट्यूब है, ठीक है। तो हमें स्टैंडर्ड भी लगाना और टेस्ट भी लगाना है, तो उसके लिए हमें मार्कर से लिख देना है। तो हमने ये टेस्ट ट्यूब में एस लिख दे रहा है, एस का मतलब स्टैंडर्ड, ठीक है, ये हमने लिख दिया, और टी का मतलब टेस्ट, ठीक, ऐसे लिख देना ताकि आप जब टेस्ट लगाए तो कंफ्यूज ना हो, ठीक है। तो हमने ऐसे लिख दिया, इनको ऐसे साइड में कर देना है। अब लेना है हमें माइक्रोपिपिट। माइक्रोपिपिट के लिए हमें रीजेंट कितना चाहिए, 1 ml चाहिए, ठीक है। तो इसमें हमें 1000 माइक्रोलीटर सेट कर लिए हैं, तो 1000 माइक्रोलीटर लेना है, ठीक है। ये हमने इससे निकालना है, बहुत केयरफुली निकालना है, लेते टाइम कोई पिपिट में बबल या एरर नहीं आना चाहिए। तो इसको ऐसे हल्का सा डिप करना है रीजेंट में। ये देख सकते हैं 1000 माइक्रोलीटर रीजेंट हमारा, देख सकते हैं इसमें कोई एरर एंड बबल नहीं है इसमें। तो हमें ये टेस्ट इस ट्यूब में साइड से ऐड कर देना है। ये हमने ऐड कर दिया। अब हमें लेना है टेस्ट के लिए, तो फिर हमें 1000 माइक्रोलीटर लेना है। ये हमने फिर ले लिया, देख सकते हैं इसमें एरर बबल कुछ नहीं है। फिर इसको ऐसे साइड से पुश कर देंगे टेस्ट ट्यूब में। ये हमने ऐड कर दिया, ठीक है, 1000 माइक्रोलीटर हमने दोनों में ऐड कर दिया। अब इसको कैप लगा के इसको साइड कर देना है, ठीक है। अब आती है बारी किसका, स्टैंडर्ड और सैंपल का। तो हमने जैसे इनमें लिखा था कि स्टैंडर्ड सैंपल, ये तो स्टैंडर्ड है, ठीक है, इसमें लिखा रहता है uric acid standard जो 5 ml का है, ठीक है। इसको हमें लेना है कितना, 20 माइक्रोलीटर। तो हमने ये सेट कर लिया था माइक्रोपिपेट में 20 माइक्रोलीटर, ठीक है। अब हम इसको ऐसे यहाँ स्टैंडर्ड को निकालेंगे, ये ऐसे निकाल लेना है। हमने ले लिया इसमें स्टैंडर्ड 20 माइक्रोलीटर। जो टिप के आजू बाजू लगे होते हैं उसको टिश्यू पेपर से ऐसे क्लीन कर लेना है, ताकि जब हम इसमें मिलाएं तो ज़्यादा एक्स्ट्रा जो स्टैंडर्ड है वो इसमें ना जाए। तो उसमें ये हम इसमें ट्यूब में ऐड कर देना है, ठीक है। और इसको प्रॉपर तरीके से ऐसे मिक्स कर लेना है और टाइम को नोट कर लेना है, 5 मिनट वेट करना है, ठीक है। ये हमने इसमें स्टैंडर्ड ऐड कर दिया, ठीक। और फिर हमें लेना है 20 माइक्रोलीटर क्या, सीरम सैंपल। ये हमने सीरम सैंपल ये लिया जो कि हमने सेंट्रीफ्यूज करके पहले से रख लिया था। इसको भी ऐसे निकाल लेना है और 20 माइक्रोलीटर इसको भी ऐड कर देना है, ठीक है। ये जिसमें हमने टी लिखा था, टी वाले में 20 माइक्रोलीटर क्या करना है, सीरम ऐड करना है। ये हमने ऐड कर दिया दोनों को।
और अच्छे से केयरफुली मिक्स कर लेना है, ठीक है। ये मिक्स करना है। अब दोनों स्टैंडर्ड और टेस्ट को वेट करना है 5 मिनट के लिए, जब तक हम मशीन को रेडी करके, ठीक है। तो हमें लगाना है uric acid test, ठीक है। तो ये देख सकते हैं ये एरो बने हुए हैं, तो एरो को हम क्लिक करेंगे तो हमें जाना है uric acid में। तो इसमें uric acid कौन सा है, URIC, ठीक है। इसको हम एरो को ऊपर करेंगे ऐसे, तो ये देखो रेड वाइट कलर का बन के आ गया। तो हम करेंगे फिर यहाँ से इंटर, ठीक है, इंटर कर दिया हमने। तो अभी मशीन टेम्परेचर में ले रहा, देख लिख के आप देख सकते हैं। अब आया स्प्रिट वाटर, तो पहले हमें यहाँ से डिस्टिल वाटर पिलाना है, ना कि नॉर्मल वाटर, ठीक है। ये हमारे पास डिस्टिल वाटर है, ये डिस्टिल वाटर को ऐसे लगाना है और ऐसे बटन को पुश कर देना है। जब ऐसे पुश करेंगे तो यहाँ पे मशीन बीप करने लगेगा। जैसे ही बीप करता है, जैसे please remove the test tube, तो हम टेस्ट ट्यूब को हटा लेना है, ठीक। अब थोड़ा देर इसमें वेट करना है, प्लीज़ वेट। अब स्प्रिट स्टैंडर्ड, अगर आपको स्टैंडर्ड लगाना है तो स्टैंडर्ड लगाइए, अगर स्टैंडर्ड नहीं लगाना है तो आप नो कर सकते हैं, लेकिन हम आपको स्टैंडर्ड और टेस्ट दोनों बताएंगे। तो पहले हमें स्टैंडर्ड लगाना है, फिर उसके बाद टेस्ट लगाना है। हमने इसमें स्टैंडर्ड सेट कर लिए हैं। ये हमारे पास स्टैंडर्ड जो बनाए थे हमने, तो पहले हमें स्टैंडर्ड पिलाना है ऐसे, और कैसे प्रेस करिए किया, थोड़ा वेट करना है। ये please remove the test tube, तो ट्यूब को हमें हटा लेना है। पहले हमें फैक्टर सेट करना है, फिर स्टैंडर्ड पिलाना है। तो प्लीज़ वेट, ये फैक्टर आ गया, फैक्टर को हम कर देना है सेव यहाँ से, ठीक है, यस करना है। फिर हमें पिलाना है क्या, स्टैंडर्ड। अब स्टैंडर्ड वैल्यू देखना कितना आता है। स्टैंडर्ड वैल्यू थोड़ा वेट करना है 2-3 मिनट। ये देख सकते हैं 6.2, जो कि स्टैंडर्ड वैल्यू एकदम करेक्ट है। अब हमें लेना है टेस्ट वैल्यू, ठीक है। लेना है हमें वॉश मशीन को डिस्टिल वाटर से द्वारा, ठीक है। पहले वॉश कर लेना है थोड़ी सी हमें। ये हमने मशीन वॉश कर लिया। अब हमें लेना है टेस्ट का रीडिंग, ठीक है। ये हमारे पास टेस्ट जो हमने बना के रखा था, ठीक है, इसको थोड़ा मिक्स कर लेना है। अब यहाँ से हमें टेस्ट का रीडिंग लेना है, ठीक है। ऐसे जैसे ही बीप करना है हमें ट्यूब को हटा लेना है। ये करने के बाद थोड़ी देर वेट करना है, ठीक है। अब देखते हैं टेस्ट वैल्यू कितना आता है। देख सकते हैं 4.7, जो कि पेशेंट का uric acid नॉर्मल है।